हाँ तो आज हम लोग प्रश्णावली 15.1 का से इस भाग करेंगे तो हमें प्रश्ण नमबर 14 से करना है तो प्रश्ण नमबर 14 में हैं बावन पत्तों की अच्छी तरह से फेटी गई एक गड़ी में से एक पत्ता निकाला जाता है है ना तो बावन पत्तों में से है तो पहले बावन पत्ते क्या होते हैं किस कलर की होते हैं वो सब पहले हम दो देख लेते हैं तो पहले हम लोग बावन पत्तों के बारे में देख लेते हैं कितने रंग के होते हैं कौन-कौन से होते हैं तो देखे इन बावन पत्तों को कैसे बिभाजित किया गया है ये 52 पत्ते इनको आधे आधे ये आधा काले कलर और आधा लाल कलर के होते हैं तो 52 का आधा कितना होगा 26 तो 26 पत्ते लाल हो जाएंगे और 26 पत्ते काले तो इन 26 पत्तों में फिर से भी भाजल होता है तो इनका होता 13 तेरा ये हो गए 13 और ये 13 तो 13 तो 13 और 13 तो ये कौन-कौन से होते हैं तो इनमे होता है पान का पत्ता ठीना और इट का पत्ता तो पान का पत्ता इस प्रकार का बना होता है ये पान का पत्ता है और इट इस प्रकार का आखिरती होती है ये इट का ठीक ना तो ये पुरा लाल कलर में होता है और ये ये भी इट लाल में होता है तो पान के 13 पत्ते इट के 13 और जो बाकी बचे उ देख लेते हैं तो इसमें तेरा तेरा पत्ते फिर से भी भाजर होता है तेरा पत्ते और तेरा पत्ते तो तेरा में पहला तेरा देख लेते हैं हुकुम का होता है हुकुम के तेरा पत्ते होते हैं और चीड़ी के होते हैं ठीक ना तो हुकुम के पत्ते का अकृति इस प्रका यह हुकुम क्या है ठीक न यह पुरा काले में होता है तो इस परकार चार परकार के पत्ते पाए जाते हैं और इनमें से हम एक पत्ते की बारे में पुरा तीरे पता दें वही सम्मे होता है अगर मैं पान का बताओंगा तो वही काम इट और हुकुम और चेड़ी में भी होता है ठीक ना तो पान के पत्तों को बारे में देखा जाए तो सबसे पहले इन तेरे पत्ते में कौन-कौन से पत्ते होते हैं देखिए पान के पत्ते में एक पहला होता है एक ऐसा पत्ता तो इस पर एक पान का पत्ता बनाता है ठीना जिसे एक का बोलते हैं ठीना उस पान के पत्ते बड़ा सा मतलब जो भी काट रहेगा उस पर एक बड़ा सा पान का फोटो बना रहेगा फिर इस पर दो तो इस पत्ते पर दो पान बने रहेंगे ठीक ना तेन, चार, पान छे, साथ, आठ नो, ये दस ठीक ना, तो अलला नाम बोलते हैं, तो देखें, ये दस वाला मतलब की इस कार्ट पर दस पान बने रहेंगे, ठीक ना, इसके बाद 11, 12, 13, इन पत्तों को देखें, एक होता है बादसा बेगम और गुलाम ठीक ना, तो ये बादसा में क्या आता है, इन तीनों पत्तों पर इनकी फोटो बनी होती है ठीक ना, इनकी आकर्टी बनी रहती है बादसा वाले कार्ट पर बादसा का आकिर्ती बनी रहेगी बेगम का बेगम की फोटो बनी रहेगी और गुलाम वाले पर उड़ा इसको जोकर बोलते हैं ठीक ना किंग कुइंग और जोकर तो ये इस प्रकार इन पान के पत्ते के इस प्रकार का अरेजमेंट होता है यही काम इन बाकी से इस तीनों पत्तों पर ही होता है ठीक ना तो इस प्रकार अगर देखा जाए तो यह तीन पत्ते पर आकिर्ती बनी रहती है इसलिए इनको आकिर्ती वाला पत्ता बोलते हैं और यही यहां भी रहेगा यहां भी यहां भी यहां भी तो इस प्रकार तेन और चार एक दो तेन चार तो बार ठीना तो इसी को face card बोलते हैं, क्योंकि इन पर face बना रहता है, इसको याद रखिएगा, तो यह रहा 22 पत्तों का पुरा arrangement, यही काम इन 22 तीनों में भी रहेगा, इस पकार 13 पत्तों का क्या क्या नाम होता है, और क्या होता है, किसका photo बना रहता है, यही ची लगता है, इन यह देंगे, और 26 वो काले पत्ते काले काले ही देखाए देंगे, ठीन तो अब अगला question हम इस पर देखते हैं, तो इसमें क्या है, बावन पत्तों की अच्छी प्रकार से फेटी गई, एक गड़ी में से एक पत्ता निकाला जाता है, निम्र लिखित को प्राप्त करने की प्रा परिणामों की संख्या लिख लेते हैं, परिणामों की संख्या, तो देखिए बावन पत्ते होते हैं, इसलिए ये बावन हो जाएगा, और पहला question लिखा है, लाल रंग का बात्सा, ठीक ना, तो लाल रंग का बात्सा है, तो लाल रंग के बात्से हमको दो मिलेंगे, ठीक और एक इट का बादसा, यह दोनों लाल पत्ते होते हैं, इन दोनों के दो पत्ते हैं हमको लाल कलर में मिलेंगे, ठीना, कुल पुरे पत्ते में, बाउन पत्तों में चार बादसा होते हैं, जिनमें से दो लाल बादसा होते हैं, और दो काले बादसा होते हैं, हमको लाल बाद आसा मिलेंगे तो इसमें लिखेंगे अनुकूल परिणामों की संख्या अनुकूल परिणामों की संख्या बराबर ये दो हो गया ठीक ना तो अब हम दोग सुत्र लिख लेते हैं तो लिखेंगे पी बराबर अनुकूल परिणामों की संख्या अनुकूल परिणामों की संख् बटे सभी संभव सभी संभव परिणामों की संख्या ठी ना तो ये सुत्र होता है इसमें मान रख देते हैं अनुकुल परिणाम कितने हैं? दो और सभी संभव परिणाम बावन ठीक ना? तिसो सरल कर लेंगे दो एक कम ये 26 बार में कर जाएगा तो एक बटे 26 प्रश्न का ये हल हुआ इसी प्रकार दूसरा भाद देखते हैं इसका इसमें लिखा एक फेस काड अत्वा अर्था तस्वीर वाला पत्ता तो देखे अभी हमने बताया कुल 12 है ठी ना 12 तस्वीर वाले पत्ते होते हैं तो हम इसमें लिखेंगे अनुकूल परिरामों की संख्या की संख्या बराबर 12 है तो देखे इसमें कहीं काला और लाल की बात नहीं किये गई है केवल तस्वीर वाले पत्ते की बात किये गई है तो पूरे card bound पत्तों में ये 12 ही तस्वीर वाले पत्ते होते हैं ठीक ना, तो हम इसे में लिख लेते हैं, formula पर क्या बठेगा P, face card face card, ठीक ना, या तस्वीर वाले तो face card 12 बटे, 12 ठीक ना, इसको काट लेते हैं यह हो जाएगा, देखे 4 त्याई 12, 4 एकम 4 त्याई 12 ती हो जाएगा 13 बटे, sorry, 3 बटे 13 तो 3 बटे 13 हो गया इसका तिसरा भाज देख लेते हैं तिसरे वाले में लाल रंग का तस्वीर वाला पत्ता ठीक ना, इसमें लिखा है, लाल रंग का तस्वीर पत्ता वाले पत्ते, तो देखे, इसमें क्या जाएगा देखे, यह जाएगा लाल वाला लाल और काले पत्ते में, कौन-कौन से तस्वीर इसमें देखे यहाँ आप होगा, बात्सा बेगम गुलाम, ठीक ना, इसमें भी यही अरेजमेंट होगा और इसमें भी यह अरेजमेंट होगा ठीक न? तो यह लाल वाले पत्ते अब देखे इसमें हमको क्या पूछ रहा है? लाल रंका तस्वीर वाला पत्ता, ठीक न? यह हमको लाल वाला यह रहा, इसमें यह रहे तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे मतलब बादसा, बेगम, गुलाम यहां भी मगर यह लाल वाले हैं, और काले वाले वाले हो रहे तो कुल मिला के देखे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, क्यारव बारे पत्ते तस्वीर वाले हो गए, इसमें सम्गों कि वो लाल वाले पत्ते चाहिए, देखे तीन और तीन, छे, तो हम लिखेंगे आपर, अनुकूल परिणामों की संख्या, अनुकूल परिणामों की संख्या, बराबर 6 लिख ले थे हैं, और फॉर्मूला क्या होता है, पी, यहां क् रंग का देखेंगे लाल रंग का तस्वीर वाला वाला पत्ता तो इस प्रकार हमको फॉर्मलेस के हिसाब से 6 बटे 52 हो जाएगा और इसको काट लेते हैं तो 2, 3, 6, 2, 2, 4, 2, 6, 12 इस प्रकार 3 बटे 26 प्रश्न का ये हल आया ठीक ना तो अगला भाग देखते हैं देखा है इसमें पान का गुलाम ठीक ना तो देखें पान का गुलाम देखें सबका इन लाल पत्ते और काले पत्ते सबका अगर बात करें तो चार गुलाम होते हैं हमको ठीक ना लाल रंग में यहां पर देखें लाल रंग में कुन-कुन से होते और यहाँ चिडी का पत्ता ठीक न, तो यह सब पत्ते हो गए चाद प्रकार के पत्ते होते हैं प्रते एक पत्ते तेरे तेरे के होते हैं, ठीक न, तो हमको चाहिए पान का गुलाम, देखें इसमें भी एक गुलाम मिलेगा, इट में भी गुलाम हुकुम में भी गुलाम और चिडी में भी गुलाम मगर हमको केवल पान का एक गुलाम चाहिए तो पान में एक ही गुलाम ही होता है इसलिए अनुकूल परणामों की संख्या कितनी जाएगी एक हो जाएगी तो हम यहां लिख लेते हैं ऊपर लिख लेते हैं यह इप गुलाम थिख न, तो 5 गुलाम यह जगा 1 बटे 52 32 तिस प्रस्णा हल हो गया थिख न और अगला प्रस्णा देखते हैं अगला भाग है पांचवा भाग है तो पांच में हुकुं का पत्ता चाहिए थिख न तो हुकुम का पत्ता के लिए क्या देखोगा देखे हुकुम का पत्ता खुल तेरा पत्ते होते हैं ठीना हुकुम का पत्ता चाहिए तो हुकुम का कोई भी एक नमबर दो नमबर से लेकर तेरा नमबर तक सब तेरा पत्ते हुकुम के होते हैं यहाँ लिखेंगे अनुकुल प्रणामों की संख्या 13 और यहाँ लिखेंगे हुकूम का पत्ता ठीक ना तो हुकूम के पत्ते 13 बटे 52 तो 13 एककम 13, 13 चवके 52 इस प्रकार 1 बटे 4 प्राप्त हो गया और इसका अन्तिम भाग है एक इट की बेगम तो इट में देखें एक बेगम होगी ठीक ना इट की एक बेगम एक इट की बेगम चाहिए हमको तो अनुकुल प्रणामों की संख्या किती जाएगी एक और यहाँ लिखते हैं हुकूम की बेगम यह सौरी एक इट की बेगम है तो यहाँ लिखते हैं एक इट की बेगम तो यह जाएगा एक बटे बाववन तो इस प्रकार प्रस्ट नमबर चौदर के सभी भाग हो गये अब प्रस्ट नमबर तेरह देख्या पंद्र देखते हैं अब प्रस्ट नमबर तैस के पांच पत्ते इसको लिख लेते हैं लेखा इट का दहला इहां लिख लेते हैं इट का दहला दहला मतलब दस्मा नमबर वाला दस्मा पत्ता और गुलाव बेगम और बादसा और एकका ठीक ना ये एक दो तीन चार पांच ठीक ना पांच प्रकार के काड है ठीक ना कोपलट करके अच्छी प्रकार फिट आ जाता है फिर इन में से एक पत्ता यादिस्तर निकाला जाता है इसकी क्या प्राइकता है कि यह पत्ता एक बेगम है ठीक ना तो इसमें देखे बेगम कितनी है एक ही बेगम है तो कुल कितने पत्ते हैं पहले तो देखे एक दू तीन चार पांच तो हम यहाँ 5 पत्ता लिख लेते हैं ठीक ना और अनुकूल हमको क्या निकालना है तो भाग एक में बेगम निकालना है तो बेगम एक बेगम है तो इसमें लिखेंगे बस फॉर्मूला लिख लेते हैं पी और क्या है बेगम का पत्ता बेगम वाला पत्ता ठीक ना तो इसमें अनुकूल परणाम एक और सभी अनुकूल परणामक संख्या 5 तो इस प्रकार एक बटे 5 प्रस्णा हल हो गया अब देखें प्रस्ण नमर 2 में लिखा है भाग 2 में है यदि बेगम निकल आती है तो उस से अलग रख लिया जाता है तो देखे अगर बेगम अलग निकाल लेंगे तो यहां पत्तों की संख्या में कमी आ जाएगी ठीक न एक बेगम तो निकल गई तो कुल पत्ते पांस थे तो अब चार पत्ते बचे ठीक न तो यह हो गया फिर इसके बाद इसको ध्यान रखेगा पत्ता अलग रख लिया गया उसको गड़ी में वापस नहीं मिलाए गया तो पत्तों की संख्या कमी हो जाती है और इसकी क्या प्राइकता है कि दूसारा निकाला गया पत्ता एक एक का है ठीक न तो अब लिखेंगे हाँ पर सभी संभव परिणामों की संख्या की संख्या बराबर देखे एक पत्ता माइनस कर दे रहे हैं ठीक ना बेगम निकला इसको बाहर कर दिये तो कुल पत्ते चार बचे तो अब इसमें दो भाग दिया हुआ एक एक वाले में लिखा है कि एक इका हो तो इसमें हमको अनुकुल परणाम कितने हैं अनुकुल परणामों की संख यहाँ भी एका एक गही है था एक इका इसलिए एक लिख लिया अब पी एक इका तो इका कितना एक बटे यह चार हो गया है ना बटे चार हो गया अब भाग में कितना लिखा है तो लिखा एक बेगम आनी चाहिए ठी ना अब देखिए चोंकि इसमें बेगम तो निकाल के बा अगर वो पत्ता नहीं है तो यह इस प्रकार की घटना को असंभो घटना भोलते हैं ठीना इसका आंसर सुनने आएगा तो यहां लिखेंगे अनुकूल परढ़ाम अनुकूल परढ़ाम मो की संख्या जीरो क्यों बेगम निकलेगी ही ने हमको अब लिखेंगे पी बेगम पत्ता बेगम वाला पत्ता तो बराबर क्या लिखेंगे जीरो बटे कूल कितने पत्ते हैं चार इस प्रकार इसका जीरो आता है ठीक ना जो घटना घटना ही घटित ही नहीं हो सकती उसकी प्राइकता सुने आती है और जिसकी घटना निश्चीत होती है ठीक ना जिसके ऐसी घटना जो निश्चीत घटना हो मतलब वो कितना भी बार आप प्रयास करिए वो घटना वही घटीगी जैसे अगर एक थैले में केवल लाल कलर की बॉल रखी है, ठीना, अब आप उसमें अगर आप कोई यादिक्स्त या मतलब की बिना देखे, अगर उसमें आप बॉल निकालेंगे, तो हमेशा और हमेशा लाल कलर की ही गेंद निकलेगी, तो इसमें कि वो लाल कलर की ही गेंद है, इसके लाबा कोई अलग कलर क गेन नहीं है तो ऐसी घटना को संभो घटन या निश्चित घटना भूलते हैं और इसकी प्रायक्ता एक होती है ठीक ना तो इसको याद रखेगा निश्चित घटना की प्रायक्ता एक और अनिश्चित घटना या असंभो घटना ठीक ना असंभो घटना की प्रायक्ता सुन किसी कारण 12 खराब पेन 132 अच्छे पेनों में मिल गए ठीना मतलब कि 132 पेन अच्छे हैं और 12 पेन खराब पेन है केवल यह देखकर नहीं बताया जा सकता कि कोई पेन खराब है या अच्छा है इस मिश्रण में से एक पेन यादिक्सतर निकाला जाता है निकाले गए पेन की अच्छा होने की प्राइकता ग्याद कीजिए ठीक ना तो हम इसमें सभी संभो परणाम लिख लेते हैं तो इसमें देखे कुल कितने पेन हैं तो इसमें कुल 12 यह 12 लिख लेते हैं 12 और 132 ठीना जोड लिजे 4 मतलब 144 हो गया अब इसमें लिखा है कि अच्छा पेन होने की क्या प्राइकता है तो इनमें हमको अच्छे पेन कितने हैं 132 तो अनुकुल परणाम कितने होगे 132 और इसमें सुत्र लिख लेते हैं पी अच्छा पेन ठीना अच्छा पेन ठीना इसकी प्राइकता ग्याद करेंगे संख्या बटे सभी संभव परिणामों की संख्या तो इसमें कितना है अनुकुल परिणाम 132 और यहां 144 ठीक ना अब इसको हल कर लेते हैं इसको किसे 4 से ही काट लेते हैं अब अगला परिशन देखते हैं इसमें पहला भाग लिखावा है 20 बलफों के एक समूह में 4 बलफ खराब है तो देखे इसमें न कुल 20 बलफ ही दिया हुआ है ठीन जैसे इसके पहले वाले प्रस्ट में 12 अलग खराब पेन था और 132 अच्छे पेन थे तो हमने इन दोनों को जोड लिया था ठीन तब इस प्रकाम को 144 बलफ हुआ था मगर इसमें देखे इसमें बोला कि कुल 20 बलफ ही है और उसके अंदर 4 बलफ खराब है इसका मतलब 16 अच्छे हैं और 4 खराब बलफ है ठीक न इस समूह में से एक बलफ यादिस्तन निकाला जाता है इसकी क्या प्राइकता है कि यह बलफ खराब होगा तो खराब होने की प्राइकता निकालना है तो निकालेंगे सभी सम्भो परणामों की संख्या यहाँ देखे 20 रखेगा ध्यान से ठीना 20 और 4 जोड़ेगा नहीं तो 20 हो गया और अनुकुल परणाम तो अनुकुल परणाम का मतलब कि हमको खराब बलफ निकालना है तो कुल खराब बलफ कितने हैं इसमें 4 यह 4 हो गया तो लिखेंगे पी खराब बलफ बलब बराबर अनुकुल परणामों की संख्या अनुकुल परणामों की संख्या बटे सभी संभोपरिणामों की संख्या संभोपरिणामों की संख्या बराबर तो अनुकुल परिणाम कितने है? 4 पटे 20 4 पंचे 20 3 हो गया 1 पटे 5 हो गया तो ये पहला भाग था ठी न? सेकंड भाग देखते हैं इसका तो second भाग में दिखा हुआ है माल लीजिए कि पहले जो first एक नमबर में जो निकाला गया बलब खराब नहीं है ठीना तो खराब नहीं था इसका मतलब हमने अच्छा बलब निकाला था देखे इसमें 20 में से अच्छा बलब कितने थे अच्छा 16 और खराब चार बलब थे ठीक ना और इस पहले अब दूसरे भाग में लिखा है कि देखे निकाला गया बलब खराब नहीं है और नहीं इसे दुबारा बलब के साथ मिला जाता है मतलब हमने एक अच्छा बलब निकाला और उसको वापस फिर मिलाया नहीं ठीक ना तो मतलब 20 में से एक बलब निकालके बाहर कर लिया तो कुल गिंती कितने हो गई 19 की हो गई और उस 19 में से इसमें से एक अच्छा बलब निकाला है तो हमने ये 15 हो गया और ये 4 का 4 ही है ठीक ना इस वाले कोश्चन के लिए अब बोला है देखिए कि अब सेश पलफों में से एक बलब या दिक्सतर निकाला जाता है इसकी क्या प्राइपता है कि यह बलब खराब नहीं होगा तो अब लिख लेते हैं इसके सभी संभो प्रणामों की संख्या देखिए इसका सभी संभो अलग है B से यहां पर लिखेंगे तो इसमें एक गिंती में कम हो जाएगा ठीना क्योंकि इस बलब को उने वापस नहीं रखा है सभी संभोग प्रिणामों की प्रिणामों की संख्या बराबर 19 ठीना एक बलब माइनस और इसमें माइनस में अगर इस उने इसमें से बात करें तो हमने इस वाले प्रशने बोला है कि हमने निकाला गया बलब खराब नहीं है इसका मतलब हमने अच्छा बलब बलब निकाल लिया और उसको वापस भी नहीं रखा तो 16 बलफ है एक अच्छा बलफ निकल गया तो कुल 15 बलफ अच्छे वाले बचे और 4 खराब जो थे पहले वही रह गया है तो इसे बोला है कि यह बलफ खराब नहीं होगा तो नहीं खराब मतलब यह बलब खराब नहीं होगा मतलब हुने यह 15 बलब ही अनुकूल परिणाम होंगे तो लिखेंगे अनुकूल परिणामों की संख्या बराबर 15 और लिखेंगे पी खराब बलब नहीं होना है न मतलब अच्छा बलब होना तो यह मतलब 15 बटे यह 19 तो इस प्रकार प्रस नमबर 17 के दोनों भाग हो गए अब प्रस नमबर 18 देखते हैं देखे प्रस नमब 18 में है एक पेटी में 90 डिस्क हैं जिन पर एक से लेका 90 तक संख्याएं अंकित हैं यदि इस पेटी में से एक डिस्क यादिक्सता निकाली जाती है तो इसकी क्या प्रायक्ता है कि प्रायक्ता ज्याद कीजिए कि यह डिस्क पर अंकित हो तो इसको पर एक लिखावा है इस प्रकार कुल 90 डिस्क है प्रकार सभी संभो प्रणामों की संख्या कितनी हो गई यह 90 हो गई ठीक ना और पहला भाग तो इसमें देखे अनुकूल प्रणामों की संख्या पहले हमको निकालना है तो इसमें पहले भाग में बोला दो अंकों की एक संख्या ठीक ना तो दो अंकों की संख्या कितनी संख मिलेगी एक से लेकर नबबे तक में दो अंकों की संख्या देखे कहां से मिलती है देखे एक दो तीन चार जब गिंटी करेंगे तो एक से लेकर नो तक एक अंकों की संख्या होती है इसके बाद जब हम दस लिखते हैं देखे लिख लेते हैं दो अंकों यहां लिखते हैं एक से लेकर एक से नब्बे तक में दो अंकों वाली संख्याएं दो अंकों वाली संख्याएं कोंकों से होंगी देखे 10, 11, 12, 13, 14 अप्टू यह नब्बे तक होंगी ठेक न तो यह गिंती में कितनी होंगी वही हमारा अनुकुल परिणामों की संख्या प्राप्त हो जाएगा तो लिखेंगे अनुकुल परिणामों की संख्या बराबर तो इसमें देखे इसमें हम क्या करेंगे नब्बे में नो संख्या घटा देंगे हना सुरू की नो संख्या हम कुल संख्या नब्बे में से नो घटा देते हैं तो यह हमको प्राप्त जाएगी 81, तो अनुकूल परणामों की संख्या तो 81 हो गई, अब हम लिखेंगे P, दो अंकों वाली संख्या, इनकी प्राइकता निकाल ली है, तो हम लिख सकते हैं, अनुकूल परणामों की संख्या बटे सभी संभव परणामों की संख्या बराबर, तो अनुकूल 81, तो 81 बटे 90, यह सरल होगा, 9 के 85 से कटेगा, 9, 9, 81, 9, 90, इस प्रकार 9 बटे 10 प्रस्ट का हल हो गया, तो इस इक परणामों आप देखें, दुसरा भाग देखते हैं, तो दुसरा भाग में क्या लिखा है, एक पूर्ण वर्ग संख्या, ठीक ना, तो पूर्ण वर्ग संख्याएं कौन कौन सी हैं, तो लिखेंगे, पहले देख लेते हैं, पूर्ण वर्ग संख्याएं, तो देखें, एक, चार, है ना, चार का वर्ग मूल निकलेगा, तो दो निकलता है, फिन नो, ठीक ना, नो का वर्ग मूल, तेन, सोल, पचेस, छतेस, उन्चास, चोंसट, एक्यासी, ठीक ना, एक सिलेकर नब्य तक में यही पूर्ग संख्या मिलेंगी, जिनका हम वर्ग मूल ज्याद कर सकते हैं, ठीक ना, एक यहासी का नो, चोंसट का आठ, उन्चास का साथ, तो इस प्रकार अनुकूल पणिनाम कितनी हो जाएंगे, तो यह हो जाएगा, अनुकूल पणिनामों की संख्या, बराबर, इसको गिन लिजे, एक, दो, संख्या, एक, पूर्ण, वर्ग, संख्या, बराबर, इसमें लिखेंगे अनुकूल पणिनामों की संख्या, तो कूल अनुकूल पणिनाम, नो, और सभी संभो पणिनाम कितने हैं, नब्बे, यहां लिखेंगे, नब्बे, नो एक कमनो, नो दाहां, नब्बे, तो एक बट यह 10 आ गया इसी पकार तिसरा भाग देख लेते हैं तो तिसरा भाग के लिए लिखा है इसी संख्या जो पांस से विभाज हो तो हम लोग लीखेंगे थिर्ड नमबर देखें सभी परणामों के संख्या तो 90 ही है और पांस से विभाज संख्या कौन-कौन सी हैं, उसको हम लोग बस यहां लिख लेते हैं लिखेंगे पाँच से विभाज संख्याए तो कौन-कौन सी हैं, पाँच, दस पंदर, बीस, पचीस, तीस पैंटीस, चालीस, पैंटालीस पचास, पचपन, साथ पैंशट, सत्तर पचहत्तर, असी पचासी, और ये नब्बे ठीक ना, तो अनकौन परणाम कितने आ गए हैं, इनको गिल लेते हैं एक, दो, तीन, चार, पांच, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारह, बारह, तीरह, चौद, पंदर, सोल, सत्र, अठारह, तो ये अठारह हो गया तो जगा, अठारह, बटे, नब्बे, ठीना, तो अठारह, एक कम, अठारह, अठारह, पंचे, नब्बे, तो एक, बटे, पांच, प्राप्त हुआ तो इस प्रकार, प्रस्ट नमब, अठारह के, सभी भाग हो गया